Episode ten. Shamsul Islam ji की पुस्तक स्वतंत्रता आंदोलन और आरएसएस एक दास्तान गद्दारी की के पिछले एपिसोड में हमने चर्चा करी थी कि किस तरीके से हिंदुत्व के पितामह कहे जाने वाले बंकिम चंद्र चैटर्जी के उपन्यास आनंद मठ से हिंदू राष्ट्रवाद का उदय होता है। उनके इस उपन्यास में न केवल अंग्रेजों के साथ सहयोग और उनके शासन को हिंदू शासन माना गया है, बल्कि मुसलमानों के साथ द्वेष के भी वृत्तांत की भरमार है। ये सब कुछ हमने पिछले एपिसोड में कवर किया था और साथ ही कवर किया था कि किस तरीके से राजे रजवाड़े और महाराजे जो थे हर विद्रोह को दबाने के लिए अंग्रेजी हुकूमत का यथासंभव सहयोग कर रहे थे और उसके साथ ही वे लोग RSS को संरक्षण भी प्रदान कर रहे थे। यदि आपका पिछला एपिसोड मिस हो गया हो तो आप उसे स्क्रॉल डाउन करके सुन सकते हैं। तो आज हम यहाँ से चर्चा को आगे लेकर चलेंगे। चलिए मेरे साथ। jay bhim, मैं शालिनी और आप देख रहे हैं Ambedkarnama. आज का टॉपिक है RSS द्विअर्थी वक्तव्य का विशेषज्ञ, और इसमें हम जानेंगे कि किस तरीके से स्वतंत्रता मिलने के साथ ही बड़े पैमाने पर उत्तर प्रदेश में मुसलमानों के कत्लेआम की तैयारी की गई थी और ये तैयारी हूबहू वैसी ही थी जैसा कि हमने मैं एक कार सेवक था भंवर मेघवंशी जी की आत्मकथा में पढ़ा था। किस तरीके से गोधरा में तीन दिन तक गुजरात में गोधरा कांड के चलते निर्मम हत्याएं की गई थी मुस्लिमों की। पूरा ब्यौरा जो है जब आप सुनेंगे तो आपको पता चलेगा कि तैयारी सेम वैसी ही थी जैसा हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं गुजरात नरसंहार को लेकर। अंत तक इस एपिसोड में हमारे साथ बने रहिएगा। चलिए, भारत की स्वतंत्रता के बाद लोकतंत्र अल्पसंख्यकों के प्रति बेरहम तानाशाह रवैये और पतनशील हिंदू रजवाड़ों और ब्रिटिश आकाओं के प्रति खुले समर्थन को जायज बता पाना RSS समर्थक तत्वों के लिए संभव नहीं था। तो जितना अंग्रेजी हुकूमत में उनको छूट दी गई थी उतना स्वतंत्र भारत में उनके लिए संभव नहीं था। वी और आर नेशनहुड डिफाइंड जैसे किताब जिसका ब्रिटिश राज के दौरान RSS ने खुलकर प्रचार प्रसार किया था और जिसके चार संस्करण प्रकाशित हो गए थे, अचानक उस पुस्तक को किसने लिखा, इस पर विवाद खड़ा कर दिया गया। अपनी ताजा जरूरतों के मुताबिक RSS मशीनरी इस पुस्तक के लेखक के बारे में तरह तरह के मत पेश करने लगी। तो ये सारी बातें जो हैं, ये पुस्तक पहली बार RSS द्वारा 1939 में नागपुर से छापी गई। ये shamsul islam द्वारा विस्तृत आलोचना के साथ अंग्रेजी और हिंदी में उपलब्ध है। देखें shamsul islam वी और our nationhood defined a critique, Pharos Media, Delhi. तो आप इसको मंगवा कर पढ़ भी सकते हैं यदि रुचि है तो।
अपनी ताज़ा ज़रूरतों के मुताबिक RSS मशीनरी इस पुस्तक के लेखक के बारे में तरह तरह के मत पेश करने लगी। दिलचस्प बात यह है कि इस पुस्तक में जर्मन तानाशाह एडोल्फ हिटलर का महिमा मंडल ब्रिटिश राज के उस दौर में किया गया जब अंग्रेज हिटलर के खिलाफ द्वितीय विश्व युद्ध में जिंदगी और मौत की लड़ाई लड़ रहे थे। इसके बावजूद ब्रिटिश प्रशासन ने इस पुस्तक पर पाबंदी नहीं लगाई। ऐसी पुस्तक के अबाध प्रचार प्रसार की इस तरह इजाजत देने का सीधा मतलब यह है कि ऐसी पुस्तक बांटो और राज करो की साम्राज्यवादी नीति के लिए जरूरी थी। तो RSS को जो इतना बढ़ावा ब्रिटिश हुकूमत ने दिया, उसकी वजह साफ थी कि वे लोग खुद चाहते थे कि हिंदू मुसलमानों के बीच में फूट पड़ी रहे और ब्रिटिश हुकूमत जो है उसका शासन सुचारू रूप से चलता रहे। लेकिन यहाँ पर साफ तौर पर लिखा गया है कि स्वतंत्र भारत में ये संभव नहीं था खुलकर इस तरह विरोध करना। वी और आर नेशन who defined के लेखक को लेकर चाहे जो भी विवाद खड़ा किया गया हो, लेकिन सबसे बुनियादी बात यह है कि RSS ने अल्पसंख्यकों, विशेषकर मुसलमानों के सफाए के बारे में अपने विचारों में कभी कोई परिवर्तन नहीं किया है और न ही कार्यशैली या प्लानिंग में कोई डिफरेंस आपको नजर आएगा। अभी थोड़ी देर पहले ही मैंने कहा कि मैं एक कार सेवक था, भंवर मेघवंशी जी की जो आत्मकथा है उसमें जो ब्यौरा हमें मिलता है गुजरात नरसंहार का, सेम प्लानिंग स्वतंत्रता मिलने के साथ ही थी RSS की, ये आगे के ब्यौरे से आपको स्पष्ट हो जाएगा। अंग्रेज शासकों द्वारा खुली छूट मिल जाने के कारण इनकी संगठनात्मक शक्ति इतनी बढ़ चुकी थी कि वे मुसलमानों के खून के साथ होली खेलने के प्रयास देश के कई हिस्सों में करने की कोशिश करते थे। उत्तर प्रदेश के पहले गृह सचिव राजेश्वर दयाल आईसीएस की जीवनी के कुछ अंशों को पढ़ने से RSS के उन नापाक इरादों का खुलासा होता है जिनके द्वारा स्वतंत्रता के मौके पर देश की एकता और खंडित करने के प्रयास किए गए थे। जाहिर है कि यह सब दो चार दिन की तैयारी का नतीजा नहीं हो सकता था। इन करतूतों को अमल में लाने की तैयारी अंग्रेजी राज में भी चल रही होगी, राजेश्वर दयाल की जीवनी के अनुसार। तो अब आगे जो ब्यौरा है उसको जरा ध्यान से सुनिए। मुझे एक गंभीर घटना को बतलाना ही चाहिए जब उत्तर प्रदेश मंत्रिमंडल की टालमटोल और अनिर्णय प्रवृत्ति के कारण भयानक परिणाम पैदा हो गए थे। एक ऐसे समय में जबकि सांप्रदायिक तनाव अपने ज्वार पर था, पश्चिमी रेंज के police deputy inspector general B B Jaitley, जो एक बहुत ही अनुभवी और काबिल अफसर थे, बहुत गोपनीय तरीके से मेरे घर पहुंचे, जिनके साथ पुलिस के दो अफसर भी थे, जो अपने साथ बाकायदा ताले लगे हुए दो संदूक भी लाए थे।
जब इन संदूकों को खोला गया तो उनमें एक कायरतापूर्ण षड्यंत्र के न झुटलाए जाने वाले सबूत थे, जिसके द्वारा प्रांत के पश्चिमी जिलों में खून की होली खेली जानी थी। संदूकों में ढेर सारे नक्शे भरे पड़े थे, जिनमें पेशावराना और बहुत तथ्यात्मक तौर पर उस बड़े इलाके के हर गांव और शहर में मुसलमान आबादी और मोहल्लों की निशानदेही की गई थी। उनमें इन ज, इन जगहों पर पहुंचने के विस्तृत निर्देश और दूसरी चीजें थीं जिनसे एक दुष्ट उद्देश्य का पता चलता था। तो यही सारी बातें हमने भंवर मेघवंशी जी की आत्मकथा मैं कार सेवक था में भी पढ़ी थी। उसमें भी सेम इसी शैली की तर्ज पर काम किया गया था। मुस्लिम बस्तियों को टारगेट किया गया था। उसमें भंवर मेघवंशी जी लिखते हैं कि गोधरा के दौरान के उग्र हिंदू भीड़ के पास मुस्लिम प्रतिष्ठानों और घरों की सूचियां थीं, जिसके आधार पर लूटपाट और मारकाट की जा रही थी। तो ये कोई एक दिन की तैयारी नहीं होती, इसके पीछे बहुत लंबी तैयारी करनी पड़ती है। इतनी सारी उन्मादी भीड़ को सबसे पहले इकट्ठा करना और फिर सारे दिशा निर्देश उन्हें देना और उन्हें सही सही तरीके से रास्ते समझाना, इसमें वक्त लगता है। तो इससे पता चलता है कि ये सारे इंसिडेंट्स जो हैं, यदि आप कड़ियां जोड़ेंगे तो समझ जाएंगे कि कोई एक दिन की बात नहीं थी। गोधरा कांड भी अनायास ही नहीं हुआ होगा, पहले से प्लान्ड किया गया होगा। कमेंट सेक्शन में किसी ने कमेंट किया था कि बाहर से फिर कैसे दरवाजे बंद थे ट्रेन के, तो ये तो किसी किसी ने पुष्टि नहीं की कि वे मुस्लिम लोगों ने ही बंद किए थे। कोई भी कर सकता है। ऐसी जानकारी बिल्कुल भी नहीं मिली कि उन गेट्स को बाहर से किसने बंद किया था। तो ये सारी चीजें पढ़कर एक बार को दिमाग सन्न भी हो जाता है। इन रहस्योद्घाटन से बहुत ज्यादा चिंतित होकर मैं तुरंत पुलिस पार्टी को प्रधानमंत्री के घर ले गया। उन दिनों मुख्यमंत्री को इसी नाम से जाना जाता था। वहां एक बंद कमरे में जेटली ने अपनी खोज की एक पूरी रपट लोहे के संदूकों में बंद सबूतों के साथ पेश की। उचित समय पर RSS के ठिकानों पर छापे मारे जाने की वजह से इस बड़े षड्यंत्र का भंडाफोड़ हो पाया था। ये पूरा षड्यंत्र स्वयं संस्था के मुखिया के निर्देशों और संचालन में ही संगठित किया गया था। जेटली और मैंने मुख्य अभियुक्त श्री गोलवलकर की तुरंत गिरफ्तारी के लिए जोर दिया, जो अभी उसी इलाके में थे। अब इसके आगे का ब्यौरा भी ध्यान से सुनिएगा और समझिएगा कि किस तरीके से RSS ने ऊपरी तौर पर नहीं दिखाई देता है, लेकिन अंदर ही अंदर कितनी पैठ बना ली है देश में। किस तरह कहते हैं ना, घुन जो है वो लकड़ी को अंदर ही अंदर खा जाती है, उसी तरीके से RSS ने देश को किस तरह अंदर ही अंदर खाना शुरू कर दिया है। जब से ये ऑर्गेनाइजेशन बना है तभी से इन्होंने अपना काम चालू कर दिया है। Pant ji within bracket G B Pant ने जो कुछ देखा और सुना था उस पर भरोसा करने के अलावा कोई दूसरा रास्ता नहीं था और उन्होंने गंभीर चिंता जताई, लेकिन सरगना की तुरंत गिरफ्तारी के लिए सहमत होने के बजाय जिसकी हम उम्मीद कर रहे थे और जिसका आदेश किदवई एक अन्य मंत्री कर देते, उन्होंने इस मामले को मंत्रिमंडल की अगली मीटिंग में रखे जाने के निर्देश दिए। मतलब बचकर निकल जाने का साफ तौर पर गोलवलकर को मौका दिया गया। इसमें कोई शक नहीं कि ये मामला राजनीतिक तौर पर नाजुक था, क्योंकि RSS की जड़ें राजनीतिक व्यवस्था में बहुत गहरी जा चुकी थीं। साथ ही कई दूसरी राजनीतिक मजबूरियां भी थीं, जैसे कि RSS के हमदर्द खुले और गुप्त दोनों रूपों में कांग्रेस में पाए जा सकते थे, यहां तक कि मंत्रिमंडल में भी मौजूद थे। नोट कीजिए, ये बात किसी से छुपी नहीं थी कि ऊपरी सदन के अध्यक्षीय अधिकारी आत्मा गोविंद खेर स्वयं इसके अनुयायी थे और उनके दोनों बेटे तो खुले तौर पर RSS के सदस्य थे। मंत्रिमंडल की बैठक में गैर जरूरी चर्चा और हर बात की तरह का टाल मटोल चलता रहा। ये सच्चाई कि पुलिस ने षड्यंत्र का भंडाफोड़ किया था जो पूरे प्रांत को आग की तरह झोंक देता, और जिन अफसरों ने ये काम अंजाम दिया था उन्हें गर्मजोशी से शाबाशी मिलनी चाहिए। इन सब का तो चर्चा में कोई जिक्र ही नहीं हुआ। आखिरकार जो निकलकर सामने आया वह था श्री गोलवलकर के नाम एक पत्र लिखा जाए जिसमें उन सबूतों और पाए गए सामान की जो सूची मिली है उसके बारे में जवाब तलब किया जाए। तो हर तरीके से इनको बच निकलने का पूरा मौका दिया गया मंत्रिमंडल की तरफ से। मैंने जोर दिया कि अगर ऐसा पत्र भेजा जाना चाहिए तो प्रधानमंत्री द्वारा खुद जारी किया जाए ताकि उसका ज्यादा वजन हो। पंडित जी ने मुझे प्रारूप तैयार करने को कहा, जिसे मैंने उनके विशिष्ट अंदाज करते हुए लिख दिया। पत्र को उसी समय पहुंचाने का निर्णय लिया गया और इसकी जिम्मेदारी दो पुलिस वालों को दे दी गई। लेकिन गोलवलकर को पहले से ही इसका भेद दे दिया गया था और वे इस क्षेत्र में कहीं भी नहीं मिले। उन्हें दक्षिण की ओर जाते हुए खोज लिया गया, लेकिन वे उनका पीछा करने वालों को धोखा देकर बच निकले। यूं बेकार का पीछा एक जगह से दूसरी जगह चलता रहा और इसी में हफ्तों बीत गए। 30 जनवरी 1948 का दिन आ पहुंचा जब महात्मा शांति के सर्वोच्च प्रचारक एक कट्टर RSS कार्यकर्ता की गोली का शिकार हो गए। इस दुखद घटना ने मुझे हिला डाला और ये सारा ब्यौरा जो है वो shamsul islam जी ने अपने मन मुताबिक नहीं लिखा है, ये एक्सट्रैक्ट है जो लिया गया है इस पुस्तक से।
राजेश्वर दयाल, a life of our times, New Delhi 1999, page 93 94। तो आगे वे लिखते हैं, इस वृत्तांत से साफ पता चलता है कि RSS जो खुद को देश की एकता और अखंडता का पहरेदार बताता है, किस तरह देश के अंदर गृह युद्ध के हालात पैदा करने में सक्रिय भूमिका निभा रहा था और साथ ही वो राजनीतिक दल और वो राजनीतिक व्यक्ति भी सक्रिय भूमिका निभा रहे थे जो इनको बच निकलने का पूरा पूरा मौका दे रहे थे। आज का ये एपिसोड तो यहाँ समाप्त होता है, लेकिन ये आपको बहुत सारे विचार मंथन के साथ जरूर छोड़ कर जाता है। विचार मंथन जारी रखिए और इनकी कार्यशैली को समझने की भी कोशिश कीजिए इन पुस्तकों के जरिए। AmbedkarNama को Like, Share, Subscribe करते रहिए और इन वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा सर्कुलेशन में लाने में हमारी भी मदद कीजिए। मिलते हैं अगले एपिसोड में। धन्यवाद।